हर्यणा के ग्रहमंत्री अनिल्वेज उन्दुना एक्शन मोड में नज़र आ रहे हैं एक बार फिर अमरत सर्दुली नैशनल हाईवेपोर ग्रहमंत्री का गुस्सा देखने के लिए मिला जा रौंग साइट से आ रहे ट्रोकों को रोक कर ग्रहमंत्री ने खुद ट्रोकों का चालान करवाया दरसल अनिल्वेज नैशनल हाईवेपोर काफिला रुकवाया था जिसके बाद खुछ जीटी रोड पर खड़े हो गया और इसके बाद गलत साइट से आ रहे है ट्रोकों को हाथ देकर रोका और उनके चालान करवाई इसके साथ ही ग्रामंत्री ने प्रदेश भर के अधिकारियों को साफ संदेश दिया किया तयात के नियमों को सक्ती से लागू करवाएं जिससे कि किसी भी दुरगटना से बचा देखा जाए तो अधिकतर जो रोड एक्सेडेंस के अंदर कैजुवलिटी होती है वो कहीं ना कहीं उसके अंदर जो ट्रैफिक नेयम है उनकी पालना नहीं की जाती और इसके अंदर सबसे अधिकतर जो कारण है वो है लेन ड्राइविंग का डिसिप्लिन फॉलो ना करना और हमारे जो एचम साहब है उन्होंने कापी टाइम से मलए उनके मार्क दरशन के अंदर अमबाला पुलिस दोबारा एक पहले ही एक अभ्यान चल रहा है जिसके अंदर हम मैकसिमम जतने भी हैवी वेकल्स चाहे वो ट्रक्स हों डंपर्स हों कोई बसे हो जो लेन डिसिप् को देख लीजिए और गबर का एक्शन मोड गबर का वही अंदाज आपको देखने को मिलेगा जिसमें फैसला होंदा स्पॉर्ट एक तरीके से वो करते हैं उन्होंने देखा है कि ट्रके जो हैं वो रॉंग साइड से आ रही हैं उन्होंने तुरंत वहां पर सड़क पर उत नहीं करना है इसे बरदास्त नहीं किया जाएगा अमरे सर दिल्ली नैशनल हाइवे की तस्वीरे आपके सामने हैं आप देखिए खुद अनलविज के से ट्रकों को साइड में लगवा रहे हैं जो रॉंग साइड से आ रही थी सोचा भी नहीं होगा लोगों ने कि ऐसे मंत ट्रकों को रुकवा कर उनका चालान करवाया है अम्बाला की यह तस्वीरे अमरे सर दिल्ली नैशनल हाइवे की हैं जहाँ पर आप खुद देख पा रहे हैं ग्रिव मंत्री अनलविज ने ट्रकों को जो रॉंग साइड से आ रही थी उन्हें साइड में पहले उन्हें मोड पर मिल जाएं तो ट्राफिक नियमों का उलंगन नहीं करें तो बहतर है बारी भर कम चलान होगा सजा होगी सो अलग अलग